Welcome lovers, welcome to physicslover YouTube channel. Last lecture में हमने पॉइंट के अबाउट continuity में डिस्कशन किया था, उसी में चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। तो हम अभी डिस्कशन करेंगे कुछ और फंक्शन की continuity को। तो सबसे पहला जो फंक्शन दिया वो दिया f of x is equal to one upon x when no x not equal to zero. ठीक है, हमें इस फंक्शन की continuity को चेक करना है। तो फंक्शन क्या है आपके सामने, f of x is equal to one upon x for x not equal to zero. X zero नहीं होना चाहिए, उसने ऐसा कह दिया है। ठीक है, इस फंक्शन की continuity को चेक करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमारे माइंड में आएगा कि भाई continuity चेक करनी है। ठीक है, continuity चेक करनी होती तो हमें तो क्या पता है कि कोई भी पॉइंट के अबाउट continuity पता है, तो वो क्या होती है, limit x approaches to c for any function f of x is equal to f of c आना चाहिए। यदि हमको ये पता है तो हम क्या करते हैं, इस क्वेश्चन में मान लेते हैं लेट एनी वैल्यू सी, ठीक है, एनी वैल्यू सी, जो सी वैल्यू क्या होनी चाहिए, वो क्या होनी चाहिए, नॉन जीरो होनी चाहिए। ठीक है, तो आपको पेपर में कैसे लिखना है, पेपर में आपको इस प्रकार लिखना है, let any non value non let any value c which is non zero. ठीक है, इस प्रकार आप पेपर में लिख रहे होंगे। ओके, अब हमें क्या करना है, देखिए सी जो है कोई भी रैंडम वैल्यू है, मान लीजिए कि कोई ये जो फंक्शन है आपके सामने कुछ इस प्रकार का है, ठीक, तो सी जो है कोई भी रैंडम वैल्यू है, केवल जीरो नहीं हो सकती, बाकी वो कोई भी रैंडम वैल्यू है। ठीक है, सी कुछ भी है, कोई भी रैंडम वैल्यू है। ठीक, तो हम क्या करेंगे कि इस फंक्शन में अब लगाएंगे हम limit x approaches to c, ठीक है, x approaches to c f of x, f of x क्या है, one upon x is equal to, अब देखिए x की वैल्यू c को अप्रोच करानी है, तो c को अप्रोच करानी है तो इसको दो तरीके से करा सकते हैं, एक लेफ्ट हैंड लिमिट वाले तरीके से और करा सकते हैं राइट हैंड लिमिट वाले तरीके से। लेफ्ट हैंड लिमिट से करवाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, limit x approaches to c minus one upon x, c से थोड़ा कम जाओगे, c से थोड़ा कम जाएंगे तो यहाँ पर वैल्यू जो होगी वापस से c को अप्रोच कर जाएगी, क्योंकि साइन चेंज नहीं हो रहा है। ठीक, अब दूसरा देखिए limit x approaches to c plus, c से थोड़ा आगे जाइए, c से थोड़ा आगे जाने का मतलब है ये जो c था उससे हमें थोड़ा आगे जाना है, थोड़ा आगे जाएंगे देखिए वापस से हम वहीं लौट जाएंगे। थोड़ा आगे जाने का जाने का मतलब क्या होता है, मान लीजिए अपने सामने वन होता, c की वैल्यू मान लीजिए वन होती, तो थोड़ा आगे जाने का मतलब होता है कि one point zero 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 and so on up to one, तो मतलब इसकी वैल्यू तो क्या होती है फाइनली वन ही होती है ना, इसीलिए c से थोड़ा आगे जाने का मतलब ये है कि वही c पे पहुंच जाते हैं। चलिए, इसका मतलब ये है कि इस फंक्शन की continuity तो एग्जिस्ट करती है when x not equal to zero, function की continuity एग्जिस्ट करती है जब फंक्शन x इक्वल टू जीरो नहीं होना चाहिए। ठीक, अब हमारा काम क्या है कि हमें एफ ऑफ सी देखना है, तो एफ ऑफ सी क्या हो जाएगा, वन अपॉन एक्स में रख दीजिए, तो एफ ऑफ सी क्या हो जाएगा आपके सामने वन अपॉन सी हो जाएगा। देखिए ये वाली कंडीशन वैलिड हो रही है, limit x approaches to c F of x is equal to f of c. इसका मतलब यह है कि फंक्शन कंटिन्यूअस है। हम ऐसा लिख सकते हैं कि फंक्शन इज कंटिन्यू, जो रिजल्ट आया है वही लिखना है, कुछ एक्स्ट्रा दिमाग नहीं लगाना। फंक्शन इज कंटिन्यूअस, क्या लिखेंगे, फंक्शन इज कंटिन्यूअस, ठीक है, at any non zero value c except x equal to zero, ठीक है। ये आप हेंस में ये लिख सकते हैं। ऐसा नहीं लिखना तो दूसरा तरीका आपके सामने यह है कि function hence x equal to zero is only point of discontinuity, ठीक है। ये दूसरा तरीका है लिखने का। समझ में आया आपको ये वाला क्वेश्चन किस प्रकार करना है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, कोई बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं था। सबसे इजी क्वेश्चन मैं कह सकता हूँ कि सबसे इजी क्वेश्चन था। हमें क्या करना था भाई, जो भी कंडीशन दी थी सारी कंडीशन को लगा देना था। वन अपॉन एक्स दिया था, उसने बता दिया भाई एक्स इक्वल टू जीरो नहीं होना, एक्स इक्वल टू जीरो भाई आपको नहीं देखना, एक्स इक्वल टू जीरो नहीं होना चाहिए, बाकी आप सारी कंडीशन ले लो। क्योंकि हमको पता है कि वन अपॉन एक्स है तो वन अपॉन एक्स में एक्स इक्वल टू जीरो पर क्या होती है, वैल्यू इन्फिनिटी को जा रही है, तो उसने पहले ही मना कर दिया। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन आपके सामने ये दिया हुआ है, ठीक है, इसकी continuity को डिस्कशन करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी continuity का डिस्कशन। तो अपने सामने ये फंक्शन दिया हुआ है f of x is equal to क्या दिया हुआ है function x plus two if x is less than equal to one और एक्स माइनस टू इसकी वैल्यू होगी if x is greater than equal to one, ठीक है। हमें फंक्शन की continuity को डिस्कस करना है तो हम तीन केस देखेंगे यहाँ पर। पहला केस आपके सामने क्या बनता है कि जब x की वैल्यू क्या होगी, लेस देन वन होगी। तो यहाँ पर देखिए जब लेस देन वन है तो मान लेते हैं लेट एनी वैल्यू सी, ठीक है, x से लेस देन वन में हम कोई भी वैल्यू सी मान लेते हैं, तो कोई वैल्यू हम सी मान लेंगे तो यहाँ पर देखिए लिमिट चेक करिए, लिमिट क्या हो जाएगी आपके सामने, x approaches to c f of x. तो लेस देन लेस देन वन में फंक्शन की वैल्यू क्या डिफाइन है, one plus two is equal to, तो आप बताइए एक्स अप्रोचेस टू सी है, ठीक, एक्स अप्रोचेस टू सी है, यहाँ पर फंक्शन की वैल्यू क्या हो जाएगी, सी प्लस टू हो जाएगी। अब यहाँ पर देखिए मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर तो आप दो तरीके से देख सकते हैं कि भाई इसका एल एच एल देख लो, <clears throat> इसका आर एच एल देख लो, ठीक है। एल एच एल में सी माइनस हो जाता है, आर एच एल में सी प्लस हो जाता है, तो मैंने डायरेक्ट लिख दिया है, आप भी डायरेक्ट लीजिएगा, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। ये हो गया केस वन। अब चलिए दूसरा केस देख लेते हैं इसी क्वेश्चन में। दूसरा केस आपके सामने क्या होगा, case number two. Case number two में क्या हो जाएगा, फिर आप मान लेंगे let any, case number two में फंक्शन क्या है, डिफाइन है कुछ इस प्रकार, x is greater than one, ठीक है। X is greater than one में अपने सामने क्या फंक्शन डिफाइन है, तो फंक्शन जो डिफाइन है आपके सामने वो है x minus two, okay sorry x minus two, okay, ये ये वाला फंक्शन डिफाइन है। तो मान लीजिए फिर से let any value c, c c जो है वो क्या होना चाहिए, x से बड़ा होना चाहिए। तो यहाँ पे भी चेक करके देख लीजिए, limit x approaches to c एफ फंक्शन की वैल्यू क्या आ जाएगी, एक्स माइनस टू। अब यहाँ पर सी डालेंगे तो वैल्यू क्या आएगी, सी माइनस टू आएगी। ओके, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए केस थ्री, केस थ्री देखते हैं तो केस थ्री आपके सामने क्या बनेगा कि x की वैल्यू क्या हो जाए वन। अच्छा, हम ऐसा क्यों कर रहे हैं भाई, हम वन पे से लेस पे चेक कर रहे हैं, वन से ज़्यादा पे चेक कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं भाई? एक सवाल तो उठता है भाई, why we are doing this all. हम ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि क्वेश्चन में हमें वन के अबाउट फंक्शन को डिफाइन करके दिया है, तो जिसके अबाउट फंक्शन डिफाइन करके देता है उसके अबाउट हम चेक कर रहे होते हैं। ओके, चलिए, तो x इक्वल टू वन पे फंक्शन कौन सा डिफाइन है, तो x इक्वल टू वन पे फंक्शन डिफाइन है आपके सामने ये वाला। तो इसके लिए क्या क्या हो जाएगा आपके सामने, f of something one, f of one is equal to क्या हो जाएगा आपके सामने, थ्री होकर आ रहा होगा। ठीक है, अब हमारा फाइनली देखिए केस वन देख लिया, केस टू देख लिया। अब देखिए हमने केस वन केस टू क्यों देखा है। अब देखिए हमने यहाँ पर निकाला निकाला था कि limits x approaches to c, limit x approaches to c for any x is less than c, sorry x is less than one में मान लेते हैं कोई भी x की वैल्यू c है, ठीक है, x is less than one में मान लेते हैं कोई भी x की वैल्यू c सी है, तो लिमिट x अप्रोचेस टू क्या आ रहा था, c क्या आ रहा था, c प्लस टू आ रहा था। अब इसी में आपको देखिए इतना बस नहीं करना है केस वन में, केस वन में एक और काम करना है, एफ ऑफ सी चेक करना है। एफ ऑफ सी क्या आएगा आपके सामने, एफ ऑफ सी आएगा बेसिकली यहाँ पर सी प्लस टू। अब देखिए यहाँ पर आपके सामने दो चीज़ें आती हैं, पहला भाई लिमिट भी एग्जिस्ट कर रही है और f of c is equal है। इसका मतलब यहाँ पर देखिए केस वन की बात कर रहा हूँ मैं, अभी केस वन की बात कर रहा हूँ, केस वन की, ठीक है। केस वन में आपके सामने ये वाली कंडीशन क्या वैलिड हो रही है, limit x approaches to c f और x plus two is equal to c plus two, ये वाली कंडीशन वैलिड है क्या? अब देखिए वैलिड है ना, यहाँ पर एफ ऑफ एक्स है is equal to f of c है। इसका मतलब ये है कि एक्स से कम में, एक्स से कम में फंक्शन कंटिन्यूअस है। उसी प्रकार केस टू में आपको एक और काम करना है, इतना बस नहीं करना है, केस टू में एक और काम करना है, आपको क्या करना है, लिमिट, सॉरी लिमिट तो हमने निकाल ली एक्स अप्रोचेस टू सी। यहाँ पे आप इसको इस प्रकार भी कर सकते हैं, लेफ्ट हैंड लिमिट करके और राइट हैंड लिमिट करके। लेफ्ट हैंड लिमिट में क्या हो जाता है भाई, सी माइनस, और राइट हैंड लिमिट में सी प्लस हो जाता है, ठीक है। दूसरा यहाँ पर हमने लिमिट निकाल ली, लिमिट एग्जिस्ट कर रही है जब कभी भी x की वैल्यू, जब कभी भी x की वैल्यू वन से बड़ी है, ठीक है, जब कभी भी x की वैल्यू वन से बड़ी है तो फंक्शन की लिमिट एग्जिस्ट कर रही है। अब ये क्या x की वैल्यू जब कभी भी वन से बड़ी तो क्या कंटिन्यूअस है फंक्शन, देख लेते हैं। तो आपको चेक करना होगा एफ ऑफ सी। तो यहाँ पर एफ ऑफ सी क्या आएगा, एफ ऑफ सी आएगा सी माइनस टू, जो कि किसके बराबर आ रहा है, देखिए जो कि लिमिट के बराबर आ रहा है, है ना। फंक्शन की वैल्यू किसके बराबर आ रही है, लिमिट के बराबर आ रही है। इसका मतलब ये है कि x is greater than one में, इसका मतलब क्या, देखिए इसका मतलब ये है कि x is less than में फंक्शन क्या है, कंटिन्यूअस है। हमने निकाला, कैसे निकाला भाई, कोई भी वैल्यू c मान ली और उसके अबाउट लिमिट पहले सी मान ली, पहले लिमिट चेक किया उसके अबाउट, फिर एफ ऑफ सी लिख दिया। X is greater one than one में फंक्शन क्या आया अपने सामने, कंटिन्यूअस आया। कैसे किया हमने, कोई भी वैल्यू सी मान ली, उसके अबाउट लिमिट चेक किया, उसके बाद क्या किया, लिमिट चेक किया हमने, आ, कोई भी सी मान लिया, लिमिट चेक किया, फिर एफ ऑफ सी निकाल दिया, वैल्यू सेम आई। हमने बोला इस केस में तो फंक्शन कंटिन्यूअस है, ठीक है। अब x इक्वल टू वन पे देख लेते हैं, x इक्वल टू वन, ठीक। अब चलिए देखते हैं x इक्वल टू वन पे। देखिए हमने x लेस देन वन पे कंटिन्यूअस देख लिया, x is greater than one में कंटिन्यूअस देख लिया। अब हम देखते हैं x इक्वल टू वन पे। तो x इक्वल टू वन पे फंक्शन की वैल्यू क्या आ रही है, देखिए वन पे ये वाला डिफाइन है, तो वन पे क्या आ रही है फंक्शन की वैल्यू थ्री आ रही है। अच्छा अब देखिए वन के अबाउट continuity चेक करनी है अपने को। हमने यहाँ भी अब देखिए x लेस देन पे वन, वन पे चेक कर लिया और x ग्रेटर देन वन पे, वन पे अबाउट, वन के अबाउट continuity चेक करते हैं, ठीक। तो वन के अबाउट चेक करते हैं तो एफ ऑफ वन जो होता है वो आता है थ्री। एल एच एल देख लेते हैं, limit x approaches to one minus, one minus पे फंक्शन डिफाइन है एक्स प्लस टू, तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, वन से थोड़ा कम जाएंगे तो वन की अप्रोच करेगा थ्री आएगा। अब देखिए limit x approaches to one plus, one plus पे देखेंगे तो एक्स फंक्शन क्या डिफाइन है आपके सामने एक्स माइनस टू, वैल्यू क्या आ रही होगी बेसिकली ये आपके सामने वन का अप्रोच करेगा तो यहाँ पे आएगी one minus two is equal to minus one. इसका मतलब ये भाई लिमिट ही एग्जिस्ट नहीं कर रही है वन के अबाउट, और लिमिट ही एग्जिस्ट नहीं करेगी तो कंटिन्यूस का है बात का। फाइनली कंक्लूजन हमारे सामने निकलता है कि function is continuous, function continuous है एट ऑल पॉइंट, सभी के सभी पॉइंट पर, except except x is equal to कौन से पॉइंट पर, वन। वन पे क्या है फंक्शन, डिसकंटिन्यूअस है। कैसे पता चला भाई, लिमिट ही एग्जिस्ट नहीं कर रही ना, देखो लिमिट ही एग्जिस्ट नहीं कर रही। अब लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगी तो फंक्शन क्या होगा, डिसकंटिन्यूअस होगा। हमने x लेस देन वन पे निकाला था ना, आपको x लेस देन वन पे कंटिन्यू फंक्शन की continuity निकाली थी, वो आपको देख दिखाया मैंने। x ग्रेटर वन पे, ग्रेटर देन वन पे कैसे निकालते हैं वो भी आपको मैंने बता दिया है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए जिसके अबाउट फाइनली कंक्लूजन क्या, जिसके अबाउट इफ बोलता है पहले उसके लेस निकालो, ग्रेटर निकालो, फिर उसके अबाउट निकालो। ये हो गई पूरे फंक्शन की continuity, ये पूरे फंक्शन का हो गया एनालिसिस। ओके, चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव ऑन करते हैं। आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, find all the point of discontinuity of greatest integer function. Greatest integer function की हमें डिसकंटिन्यूटी के बारे में डिस्कस करना है। तो सबसे पहले ये जान लो भाई ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन होता क्या है, ठीक है। बेसिकली आपको पता होगा, फिर भी मैं बता देता हूँ। देखिए मान लीजिए x की वैल्यू समथिंग क्या है आपके सामने 2.1 है, तो बताओ इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होता है। ग्रेटेस्ट इंटीजर हो जाएगा 2। x की वैल्यू मान लीजिए समथिंग आपके सामने 3.9 है, तो उस केस में आप मुझे बताइए ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होगा। ग्रेटेस्ट इंटीजर होकर आ रहा होगा 3। x की वैल्यू 7.8 है तो ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ x क्या होगा, वो होगा 7। तो ये था कॉन्सेप्ट ग्रेटेस्ट इंटीजर का। बचपन में आपने पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो कोई बात नहीं, मैंने बता दिया है।
ठीक है, तो इसको प्रूफ करने के लिए तो मान लेते हैं let any function f of x is equal to greatest integer of x. ठीक है, अब आप बेसिकली ध्यान से देख रहे हैं कि यहाँ पर एक डेसिमल की बात कर रहे हैं और एक इंटीजर की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर दो चीज़ें बन के आ रही होंगी आपके सामने, दो केसेस बनेंगे। केस वन ये बनेगा कि जब x is not any integer, जब x कोई इंटीजर नहीं है, तो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ x is not any integer. ठीक, x जब कोई भी इंटीजर नहीं है तो हमें continuity चेक करनी है। continuity चेक करने के लिए हमारे सामने क्या होता है, limit x approaches to c greatest integer of x is equal to क्या होगा। अब आप मुझे ये बताइए, x अप्रोचेस टू c है तो आपको क्या करना है, बेसिकली c को डाल देना है। c से थोड़ा आगे जाएंगे बेसिकली। अब यहाँ आप मुझे ये बताइए, c से थोड़ा आगे आप जाते हैं, c मान लीजिए आपके सामने इंटीजर नहीं, मैंने क्या बोला, x is not any integer, x c को जा रहा है, इंटीजर नहीं है, तो मान लीजिए कुछ c की वैल्यू मान लीजिए कुछ क्या है 3.2, समझाने के लिए बोल रहा हूँ आपको। 3.2 से आप थोड़ा कम आएंगे, 3.2 से थोड़ा कम आएंगे, माइनस में आएंगे जरा सा, तो उसकी वैल्यू 3.2 को ही अप्रोच कर जाएगी, और थोड़ा आगे जाएंगे तो वैल्यू क्या हो जाएगी, 3.2 को ही अप्रोच कर जाएगी। इसका मतलब ये है कि इसकी value finally greatest integer of c ही आएगी। ठीक है, इतना तो आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, अब यहाँ पे मैं डायरेक्ट ना लिखकर इसको दो तरीके से समझा सकता हूँ यदि आप चाहें तो। ठीक, पहला तरीका यह है कि भाई मेरे x approaches to c minus है when x is not any integer, तो वैल्यू क्या आने जाएगी बेसिकली c ही आ रही होगी। और दूसरा केस आपके सामने बन जाएगा भाई limit x approaches to c plus greatest integer of x is equal to greatest integer of c। आप भी बताइए ये क्या मैं सही लिख रहा हूँ, जब मैं पूछ रहा हूँ ना सही है कि गलत है। मान लो ये कोई 3.2 है जो इंटीजर नहीं है, लेफ्ट में आएंगे तो वैल्यू वापस से 3.2 को अप्रोच कर जाएगी और राइट में आएंगे तो वैल्यू वापस से 3.2 को अप्रोच कर जाएगी। इसका मतलब ये है कि लिमिट जो है एग्जिस्ट कर रही है यहाँ पर x जब कोई इंटीजर नहीं है। अब आप मुझे बताइए एफ ऑफ सी की वैल्यू क्या आएगी, एफ ऑफ सी यहाँ पर आप सी की वैल्यू डाल दीजिए तो ये आएगी आपके सामने एफ ऑफ सी के बराबर। इसका मतलब ये है जब x is not any f of, देखिए अपने सामने कंडीशन वैलिड हो गई ना, कौन सी कंडीशन भाई मेरे, x limit x approaches to c for any function f of x is equal to f of c होना चाहिए, ये कंडीशन वैलिड है। इसका मतलब ये है कि x is continuous है, x is continuous है आपके सामने when, when x is not any integer, जब x कोई इंटीजर नहीं है तो उस केस में ये ग्रेटेस्ट इंटीजर वाला फंक्शन कंटिन्यूअस है। ये तो हमने देख लिया केस वन, ओके ठीक है, this was about the case one. अब हम मूव ऑन करते हैं फॉर केस टू। तो चलिए केस टू क्या होगा, बहुत ही वो आपको समझ में ही आ गया होगा कि मैं केस टू क्या लूँगा। केस टू होगा जब x is something any integer, okay.
तो केस टू है भाई मेरे, केस टू है आपके सामने x belongs to something integer, तो वही हमारा केस है। हम क्या करेंगे, limit x approaches to c greatest integer of x is equal to क्या होगा, ठीक। अब आप बताइए x कोई इंटीजर है, मान लीजिए x की वैल्यू है आपके सामने फोर, ठीक, x की वैल्यू क्या है फोर। अब क्या करना है आपको, दो चीज़ें चेक करनी है यहाँ पर, x की वैल्यू फोर है तो आपको चेक करना होगा लेफ्ट हैंड लिमिट। तो चलिए लेफ्ट हैंड लिमिट चेक करते हैं। लेफ्ट हैंड लिमिट का मतलब है x approaches to something c minus. मैंने यहाँ माना है x इक्वल टू फोर, यहाँ पर देखिए फोर माइनस की बात कर रहा हूँ मैं, फोर से थोड़ा कम मुझे जाना है, ठीक है, फोर से थोड़ा कम मुझे जाना है, तो फोर से थोड़ा कम मान लीजिए थ्री पॉइंट नाइन नाइन नाइन, ठीक। इसका मतलब ये है, इसका मतलब यहाँ पर क्या है कि अभी क्या है, जब हम डायरेक्टली फोर डालते हैं तो ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ फोर, याद रखिएगा किसी भी इंटीजर का ग्रेटेस्ट इंटीजर वो खुद ही होता है। अब मैंने क्या किया, फोर से थोड़ा कम चला गया, x की वैल्यू बना दी है ये। जब x की वैल्यू ये बन गई है तो इस बार ग्रेटेस्ट इंटीजर ही बदल जाएगा, वो आ जाएगा थ्री के बराबर। क्या कहना चाह रहा हूँ मैं, जब x की वैल्यू क्या थी फोर, तो ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ x था फोर। जब x की वैल्यू आपके सामने थ्री पॉइंट नाइन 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 हो जाएगी तो ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ x क्या हो जाएगा थ्री। इसका मतलब ये है, अभी तक हम पढ़ रहे थे कि जब भी हम कभी भी लेफ्ट में जा रहे थे तो वापस वहीं लौट के आ रहा था, लेकिन इस बार हम लेफ्ट में गए तो ये एक इंटीजर तो एक, एक इंटीजर वो पीछे चला जाता है। इसका मतलब ये है कि जब हम c माइनस जा रहे होते हैं तो वैल्यू जो होती है बेसिकली आपके सामने वो ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ c के इक्वल नहीं आती, किसके इक्वल आती है वो, वो आती है आपके सामने c माइनस वन के इक्वल, ठीक है। देखिए c माइनस वन के इक्वल आई, फोर था, हमने x को फोर माना, ग्रेटेस्ट इंटीजर किसके बराबर था, आया थ्री, मतलब वो फोर माइनस वन के बराबर आया, ठीक है। ये हो गया एल एच एल। अब हम देख लेते हैं R H L. R H L क्या बोलता है, सी से थोड़ा आगे जाना है तो सी से आपको जाना है थोड़ा आगे for any greatest integer x. तो वही मान लेते हैं एक्स की वैल्यू चार है, एक्स की वैल्यू चार है तो हमें जाना है चार से थोड़ा आगे। चार से थोड़ा आगे का मतलब होता है zero point zero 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 one, ठीक, ठीक है। चार से थोड़ा आगे जाना है, इसका मतलब ये है कि वैल्यू क्या हो जाएगी, थोड़ा सा आप आगे जाएंगे तो ग्रेटेस्ट इंटीजर की वैल्यू वापस से क्या, इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर लीजिए तो ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होगा इसका four point zero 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 one का, वो हो जाएगा चार के बराबर, इसका मतलब वैल्यू आएगी सी, ठीक है। यहाँ पर आप जैसा देख सकते हैं कि L H L is not equal to R H L, इसका मतलब ये है कि limit does not exist, does not exist at c when c पर लिमिट एग्जिस्ट नहीं कर रही, when c is any integer.
ठीक है, इसका मतलब ये है लिमिट ही एग्जिस्ट नहीं कर रही बेटा, और यदि लिमिट एग्जिस्ट नहीं कर रही है इसका मतलब वो इंटीजर पर फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है। तो फाइनली कंक्लूजन क्या निकालेंगे आप और पेपर में लिख के क्या आएंगे इस क्वेश्चन के लिए कंक्लूजन। ये क्वेश्चन आपके दो नंबर में आ सकते हैं। ओके, ये वाला जो मैंने आपको क्वेश्चन दिया है, चांसेस हैं इसके कि टू मार्क्स में आ जाए। इसका JEEMAINS में क्या फ़ायदा है भाई? JEEMAINS में इससे पे, इस कॉन्सेप्ट पे बेसिक्स बहुत सारे क्वेश्चन आ जाते हैं कभी-कभी और हमें कंफ्यूज कर देता है कभी-कभी ग्रेटेस्ट इंटीजर लेकर और लिमिट निकलवाने में, इसलिए इस कॉन्सेप्ट को आप ध्यान रखिएगा। चलिए इस क्वेश्चन का फाइनली कंक्लूजन लिख लेते हैं। कंक्लूजन आपके सामने आया, hence function is, function is, कौन सा फंक्शन है भाई? Greatest sorry greatest integer function है। तो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन जो है वो क्या है आपके सामने? डिसकंटिन्यूअस है, डिसकंटिन्यूअस है एट एवरी इंटीजर। क्या है? एट एवरी इंटीजर। तो ये है आपके सामने finally conclusion of this question. ठीक है, चलिए ये था आपके सामने आज का डिस्कशन। अब आप ncert का एक्सरसाइज वन बड़े ही आराम से कर सकते हैं। उससे पहले मैं आपको एक क्वेश्चन देना चाहता हूं जो मैं आपके नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करूंगा। ठीक है, तो चलिए आप वो क्वेश्चन चाहे तो नोट डाउन कर सकते हैं, मैं लिख रहा हूं, एक मिनट वेट करना होगा आपको। चलिए क्वेश्चन लिख लेते हैं आपके सामने। क्वेश्चन है आपके सामने, ये आपका होमवर्क है, आपको होमवर्क है, आपके नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं सोल्यूशन बताऊंगा। F of x is equal to, तीन तरीके से फंक्शन को डिफाइन किया गया है, x cube minus nine divide by x minus a for x is less than three. ठीक है, अगला क्वेश्चन है b x equal to three, और अगला है आपके सामने, अगला कंडीशन है x cube minus twenty seven x minus three for x is greater than three. Question समझिए क्या है, एफ ऑफ एक्स कोई फंक्शन है, एक्स की वैल्यू जब थ्री से कम है तो ये डिफाइन है, एक्स की वैल्यू जब थ्री है तो डेफिनेशन ये है, एक्स की वैल्यू क्या है आपके सामने जब थ्री से बड़ी है तो डेफिनेशन ये है। आपको इस फंक्शन में फाइंड करना है a value of a b and c. ये आपका cbse में आया एक क्वेश्चन है, cbse पे पेपर में आ चुका है और आपका मेंस में भी इस तरह का एक क्वेश्चन एक बार पूछा जा चुका है, तो इसलिए आप इस क्वेश्चन को मन से कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में डिस्कशन। चलिए अब हम मूव ऑन करते हैं आगे नेक्स्ट टॉपिक की ओर। नेक्स्ट टॉपिक है आपके सामने अलजेब्रा ऑफ कंटिन्यूअस फंक्शन। ठीक है, चलिए इसको समझने की हम कोशिश करते हैं। तो मान लीजिए आपके सामने कोई भी फंक्शन एफ ऑफ एक्स है और दूसरा फंक्शन है जी ऑफ एक्स, दोनों के दोनों फंक्शन क्या है आपके सामने कंटिन्यूअस है। तो क्या बोल रहा है कि भाई फंक्शन एफ है और ये फंक्शन जी है, दोनों ही फंक्शन कंटिन्यूअस है।
अब प्रॉपर्टी क्या है, प्रॉपर्टी ये है कि दो फंक्शन, दो फंक्शन कंटिन्यूअस और आप उसको ऐड करते हो, दो फंक्शन कंटिन्यूअस और आप उसको ऐड करते हो, जो फाइनली फंक्शन आएगा वो भी क्या होगा, कंटिन्यूअस होकर आ रहा होगा। तो कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि if two function are continuous, ठीक है, मान लीजिए दो फंक्शन जो है वो किसी पॉइंट सी के अबाउट कंटिन्यूअस है, एट एनी पॉइंट सी के अबाउट कंटिन्यूअस है, सी जो है कोई भी रियल नंबर है, C is any real number, okay, C के अबाउट कंटिन्यूअस है तो एफ प्लस जी जो होगा वो भी क्या आएगा, कंटिन्यूअस आएगा at x equal to c. अब ये सिमिलरली यदि एफ प्लस जी कंटिन्यूअस है तो एफ माइनस जी भी तो कंटिन्यूअस होना चाहिए भाई, ठीक है, तो एफ माइनस जी भी कंटिन्यूअस होगा उस पॉइंट सी के अबाउट, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि कोई भी दो फंक्शन एफ एक्स है और जी एक्स है, दोनों के दोनों फंक्शन क्या है, कंटिन्यूअस है। तो बताइए आप मुझे कि एफ प्लस जी क्या होगा भाई, वो कंटिन्यूअस होगा, एफ माइनस जी क्या होगा भाई, वो कंटिन्यूअस होगा। सिमिलरली थर्ड प्रॉपर्टी ये कहलाएगी भाई, दो फंक्शन कंटिन्यूअस और आप यदि उनका मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं तो फाइनली जो फंक्शन आता है वो क्या आता है, कंटिन्यूअस फंक्शन आ रहा होता है, ठीक है। देखो मैं आपके सामने एक एग्जांपल देता हूँ। देखो f of x is equal to something आपके सामने टू एक्स है, ठीक, और मान लीजिए सामने g of x is equal to क्या है आपके सामने, एक्स है, ठीक। अब आप बताइए एफ ऑफ एक्स का ग्राफ क्या हो जाएगा, f of x is equal to two x का ग्राफ क्या हो जाएगा, ये कुछ इस प्रकार होगा, ठीक है। जी ऑफ एक्स का इक्वल टू एक्स का ग्राफ क्या होगा, कुछ इस प्रकार होगा। यहाँ पर जो स्लोप होगी इसकी क्या हो जाएगी, बेसिकली स्लोप हो जाएगी वन बाय टू, इस केस में स्लोप क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। ये आपको निकालते आता होगा। अब आप बताइए इन दोनों फंक्शन का मल्टीप्लिकेशन कीजिए, एफ मल्टीप्लाइड बाय जी, ठीक है, एफ मल्टीप्लाइड बाय जी करते हैं तो ये बनता है two x square, y is equal to क्या बन गया बेसिकली टू एक्स स्क्वायर। इसका आप मुझे ग्राफ बताइए, इसका ग्राफ कुछ इस प्रकार बनकर आएगा पैराबोला टाइप में, ठीक है। तो बताइए एफ ऑफ एक्स क्या फंक्शन कंटिन्यूअस था? देखिए हाँ बिल्कुल, लाइन इसकी हमेशा बढ़ रही है, बढ़ रही है, हमेशा बढ़ती रहेगी। देखिए मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ, देखिए क्या कंटिन्यूअस है एफ ऑफ एक्स, देखिए हाँ कंटिन्यूअस है, हमेशा बढ़ रही है। अब जी ऑफ एक्स के बारे में बताइए, जी ऑफ एक्स कंटिन्यूअस है क्या? हाँ देखो जी ऑफ एक्स भी कंटिन्यूअस है, हमेशा इसकी लाइन बढ़ती जा रही है। हमने एफ और जी को मल्टीप्लाई किया तो अपने सामने बना ये वाला फंक्शन बना, जो नया फंक्शन बना क्या वो कंटिन्यूअस है? हाँ भाई वो कंटिन्यूअस है। वो क्या बन के आ रहा है बेसिकली, एक पैराबोला बन के आ रहा है, ठीक है। माना कि कुछ और ही ग्राफ बनकर आ रहा है, ये माना कि कुछ और ग्राफ बन के आ रहा है, लेकिन ये देखा भी तो कंटिन्यूअस ही बनकर आ रहा है। इसका मतलब ये है कि दो फंक्शन का मल्टीप्लिकेशन जब भी हम करेंगे तो क्या आएगा, बेसिकली कंटिन्यूअस ही होकर आ रहा होगा। चलिए अब हम डिवीजन में देख लेते हैं कि दो फंक्शन का यदि हम डिवीजन करते हैं, है ना, फंक्शन कंटिन्यूअस है एफ और जी एक्स भी कंटिन्यूअस है, तो एफ बाय जी क्या होगा, वो भी कंटिन्यूअस ही बनकर आ रहा होगा। ये भी बहुत ही सिंपल चीज़ है, प्रोवाइडेड जी ऑफ एक्स की वैल्यू कभी भी जीरो नहीं होनी चाहिए जिस पॉइंट के अबाउट देख रहे हैं आप या फिर पूरे ओवरऑल के अबाउट देख रहे हैं, ठीक है। यदि मान लीजिए हम सी के अबाउट एफ की जो, अ, continuity सी के अबाउट देखे थे, जी की continuity सी के अबाउट देखे थे, तो आपके सामने जी ऑफ एक्स जो है वो सी पर जीरो नहीं होना चाहिए, तभी ये कंटिन्यू, तभी ये चीज़ वैलिड होगी कि एफ बाई जी कंटिन्यूअस होगा। यदि f of x, g of x equal not, g of x equal to zero हो जाएगा, उस केस में कंटिन्यूअस है या डिसकंटिन्यूअस है हमें नहीं पता, हमें कुछ और ही हमें क्या करना पड़ेगा, एफ और जी को डिवाइड करके जो भी फंक्शन आ रहा होगा वो फंक्शन बनाना पड़ेगा, फिर उस फंक्शन के लिए अलग से चेक करना पड़ेगा, बहुत लंबी प्रोसीजर होगी। यहाँ पर हम डिवी-, यहाँ पर हम कैसे पता कर सकते हैं भाई f continuous, g continuous, f by g continuous, directly मान लीजिए डिवीजन करने की जरूरत नहीं है। फिर भी आपके समझाने के लिए मैं देख लेता, दिखा देता हूँ कि यदि मान लीजिए f of x equal to two x था और g of x is equal to x था, अब आप सॉरी एक्स था, डिवीजन करेंगे दोनों का, है ना। जी एफ ऑफ एक्स का ग्राफ कुछ इस प्रकार था और जी ऑफ एक्स का ग्राफ कुछ इस प्रकार था। इस केस में स्लोप था वन बाय टू और इस केस में स्लोप था वन, ठीक है। तो एफ बाय जी करेंगे तो वैल्यू क्या आएगी, टू के बराबर आएगी। बताइए f by g equal to मान लेते हैं समथिंग वाई है, तो टू के बराबर आई है। देखिए ये क्या आ रहा है, कंटिन्यूअस आ रहा है, देखा है ना आप, एफ भी कंटिन्यूअस था, जी भी कंटिन्यूअस था, आपके सामने एफ बाय जी भी कंटिन्यूअस आ रहा है। इसका मतलब ये जो प्रॉपर्टी है वो वैलिड है, ठीक है। हमने इसे एग्जांपल से भी देख लिया, sorry instead of erasing I highlighted this, okay. तो ये आपके सामने कुछ प्रॉपर्टीज थी कंटिन्यूअस की। अब हम चलिए इसको एक एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं। कोई भी चीज़ को बेहतरीन तरीके से समझनी होती है तो लाइफ में उस चीज़ का हमें प्रैक्टिकल कर देखना होता है या फिर एग्जाम्पल देखने होते हैं। तो इसी लिए हम लेते हैं एक एग्जाम्पल। तो हम चेक करेंगे साइन एक्स की continuity, ठीक है। तो साइन एक्स की continuity चेक करने के लिए मान लेते हैं कि देखिए कोई भी फंक्शन की continuity चेक करनी होती है आपको, तो हम क्या करते हैं कि भाई हमें ये वाली प्रॉपर्टी पता होनी चाहिए। कौन सी property, limit x approaches to c f of x is equal to क्या होना चाहिए भाई, एफ ऑफ सी होना चाहिए। तो इसी प्रकार हम मान लेते हैं कि f of x is equal to sine x is, ये साइन एक्स जो है वह कोई फंक्शन है, ठीक है। इस फंक्शन की हमें क्या करनी है, continuity चेक करनी है। तो मान लीजिए let c be any real number, तो हमने मान लिया कि सी कोई है वो आपके सामने रियल नंबर, ठीक है। हमें अब क्या चेक करना है, continuity चेक करनी है। अब यहाँ पर देखिए limit x approaches to c sine x is equal to, ठीक है, साइन एक्स इक्वल टू क्या होगा, तो यहाँ आपने लिमिट चैप्टर में पढ़ा होगा कि कोई भी मान लीजिए कभी भी आपके सामने ऐसा दिया limit x approaches to c f of x, ठीक है, और फंक्शन की हमें continuity चेक करनी होती है और डायरेक्ट आप डायरेक्ट यदि आपको नहीं पता कि वैल्यू क्या होगी, जैसे हमको सी नहीं पता भाई क्या है, तो डायरेक्ट हमको वैल्यू नहीं पता, डायरेक्ट फंक्शन अजीब सा है नहीं पता और हमें चेक करना होता है, तो हम यहाँ पे क्या करते हैं कि कोई h मान लेते हैं, h approach to zero, और क्या कर देते हैं f of x is equal to f of x plus x so f of c plus h लिख देते हैं, ठीक है। ये आपके सामने प्रॉपर्टी थी, ठीक है, आपने लिमिट चैप्टर में पढ़ा होगा, I think this was the property you must have studied in the chapter limit. This property फिर से आपको बता देता हूँ ये मैंने कैसे किया। Limit x approaches to c था, f of x is equal to, आप ये भी लिख सकते हैं, ठीक है, x किसी c को जा रहा है, c zero नहीं है, उस केस में आप h को c, h को जीरो पहुंचा सकते हैं और इसकी वैल्यू f ऑफ c की जगह लिख सकते हैं। अभी देखिए बेसिकली डायरेक्ट इसको f ऑफ c लिख सकते हैं आप ना, f ऑफ c लिख सकते हैं, लेकिन आप यहाँ पर x अप्रोचेस c की जगह, x अप्रोचेस टू c की जगह आप ये भी लिख सकते हैं कि भाई h approaches to zero f of x is equal to f of c plus c plus h, ठीक है। ये दोनों तरीके, ये दोनों चीज़ वैलिड होती है, तो यही हम प्रॉपर्टी यहाँ पर यूज करेंगे इसे प्रूफ करने के लिए, ठीक है। चलिए प्रॉपर्टी हम लगाते हैं यहाँ पर, तो हमने बोला x अप्रोचेस टू समथिंग क्या है, c है, ठीक। X approaches to something c है तो हम इसको लिख सकते हैं h approaches to c sin x is equal to sin c plus h, ये लिख सकते हैं, ठीक है। अच्छा, आपके सामने इसकी देखो हमें क्या चेक कर रहे हैं, किसी c के अबाउट चेक कर रहे हैं, तो हमारे सामने फाइनली f ऑफ c के बराबर वैल्यू आनी चाहिए। F ऑफ c क्या हो जाएगा यहाँ पर, साइन c के बराबर होगा। इसका मतलब इसकी वैल्यू किसके बराबर आनी चाहिए, साइन c के बराबर आनी चाहिए। कर लेते हैं, तो ये आपके सामने ये बन गया। इसको एक्सपांड कीजिए, साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला होता है sine A cos B plus cos A sine B, हमने उसको एक्सपांड कर दिया। अब यहाँ पर देखिए बेसिकली आपको यहाँ पर लिमिट लिखना भूल गया, माफ़ कीजिएगा। ये आपके सामने limit h approach to zero, अभी तक हमने एच की वैल्यू नहीं रखी है, ठीक है, लिमिट अभी तक हमने नहीं हटाया एच अप्रोच टू जीरो, ठीक। हम इसको क्या कर सकते हैं अब, limit h approaches to zero sine sine c cos h plus cos c sine h, हमने इसको ढंग से लिख लिया। चलिए अब हम देखते हैं आगे, तो चलिए अब इसको सबसे पहले करेंगे हम ऊपर फॉर इंक्रीजिंग स्पेस। चलिए अब h जीरो को जा रहा है, h जीरो को जा रहा है, तो जहाँ कभी भी h है, जहाँ कहीं भी h है, तो वहाँ पे आपको क्या करना है, जीरो को पहुँचा देना है। H जीरो को जा रहा है तो cos जीरो की वैल्यू क्या होती है, वो होती है वन। यहाँ से हो जाएगा sine c multiplied by one plus cos c है, cos c multiplied by sine zero क्या हो जाएगा, h जीरो, है ना। तो यहाँ पर देखिए sine c multiplied by one हो जाएगा क्योंकि एच अप्रोचेस टू जीरो था। यहाँ पर क्या हो जाएगा basically h approaches to zero था तो मतलब साइन जीरो की वैल्यू जीरो आएगी, तो फाइनली वैल्यू किसके बराबर आ रही है, साइन सी के बराबर आ रही है। किसकी वैल्यू साइन सी की वैल्यू बराबर आ रही है भाई, limit x approaches to c sine x is equal to sine c आ रहा है। अरे ये तो एफ ऑफ सी है, एफ ऑफ सी है, इसका मतलब हमारे सामने जो ये साइन एक्स फंक्शन है वो क्या है, कंटिन्यूअस है for any real value c. Okay, this was the all about our exercise 1 5.1 in NCERT. Thank you lovers. आप क्या कर सकते हैं बेसिकली, आप एक्सरसाइज 1 लगाइए, जो भी आपको डाउट आते हैं आप ग्रुप में सेंड कर सकते हैं, उन डाउट।